अभी रंदन आभार आदर नमस्कार में कुंदन कुमार सिंग महामना एजुकेशन हब के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को तेजपूर यॉनिवर्सेटी जो की आसाम में इस्थित है और यह एक सेंठल यूनिवर्सेटी है इसके सभी कोर्सेट के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ कृप्या करके आप ध्यान पुरबख सुनिए तेजपूर यूनिवर्सेटी में बहुत सारे ऐसे कोर्सेट हैं जो integrated course के रूप में उपलब्द हैं और अच्छी बात ये है कि उन courses में आप admission लेने के बाद तीन साल बाद आपका ये मन होता है कि मैं अपनी graduation के degree यहां से ले लेता हूं तो वो provision है यहां पर कि आपको वो integrated course में admission लेने के बावजूद भी जो 5 सल का course है maximum integrated course और कुछ B.A. प्र प्लस MSC हो गया ऐसे integrated program में admission लेने के बाद तिन साल बाद आपको graduation के degree ये दे सकते हैं ऐसा provision है यहां clearly लिखा हुआ है तो इसके application तो प्रारंब हो चुके है ये वीडियो हमने आपको कल ही बताया था इसके बारे में लेकिन ये वीडियो जो है exclusive आपके उन सभी syllabus के बारे में है जो यहां पर उपलब्द है ताकि आप उन सभी syllabus के बारे में जाने और अपनी इच्छानों साथ जिसमें भी आप admission लेना चाहे तो उसके entrance examination के basis पर आप admission ले सकते हैं और इस महान university का हिस्सा बन सकते हैं जो की नायक के द्वारा A grade प्रमानित विश्चो विद्याले है और उनको आपके सामने रखने की कोशिश करता हूं क्रेप्या ध्यान पुर्वक सोनियेगा और सोने देखने के बाद में maximum logo तक शेयर भी कीचिएगा ये जो PDF फाइल अभी स्क्रीन के उपर आप देख रहे हैं ये तेजपूर यूनिवसिटी के official website से लिया गया है इसमें सभी उन प्रोग्राम के बारे में बताया हुआ है कि कौन-कोन से प्रोग्राम यहाँ पर पढ़ने के लिए उपलब्द हैं तो School of Engineering में Department of Computer Science and Technology में B.Tech in Computer Science, Master of Computer Science Application, M.Tech in Information Technology, Ph.D. in Computer Science and Engineering, Department of Electronic and Communication Engineering में B.Tech in Electronics and Communication Engineering है, M.Tech in Electronics and Design Technology है, M.Tech in Bio-Electronics है, and Ph.D. in Electronics and Communication Engineering है, Department of Electrical Engineering में B.Tech उपलब्द है और इन सभी B.Tech के जितने भी प्रोग्राम हैं यहाँ पर J.E. Mains और Advanced के आपके Marks के बेसिस पर, Rank के बेसिस पर Admission मिलता है तेजपूर University में B.Tech के डिगरी के लिए, तो Civil Engineering के डिगरी यहाँ पर मिल इती है, आपको B.Tech में और B. Bachelor of Vocation in Food Processing as well, Department of Energy में M.Tech है, Bachelor of Vocation in Renewable Energy कोर्स यहाँ पर उपलब्द हर, Ph.D. तो सभी में है ही है, School of Sciences की बात करते हैं तो यह देखिए Department of Chemical Sciences में, M.Sc in Chemistry is there, M.Tech in Polymer Science and Technology is there, यह लगभग हर जगा कोर्स ऐसे नहीं मिलते हैं, Polymer Science is not there in B.H.U. as well, जो कि one of the largest university in the country है, Integrated M.Sc. Chemistry है, जिसमें अगर तीन साल बाद अगर आप चाहें कि मुझे graduation के degree लेनी है, और यहां से छोड़ करके दूसरे university में मुझे दाखला लेना है, तो वो आपको provide कर देंगे graduation के degree तीन साल बात, जब आप graduate हो जाएंगे, finally, Integrated M.Sc. Chemistry वैसे यह 5 साल का कोर्स है, Integrated B.Sc. B.A. Chemistry है, B.Sc. B.A. Integrated यह 4 साल का कोर्स है, तो ऐसे Integrated B.A. Programs इवन B.H.U. में भी नहीं है, तो ऐसे में आपको यहां पढ़ने का मौका मिलता है, जो 12th बात सी रहा, Integrated B.A. Program में, Chemistry में, आप दाखला ले सकते हैं, entrance examination के basis पर, इसके बाद, Department of Molecular Biology and Biotechnology में, M.Sc. in Molecular Biology and Biotechnology, Integrated M.Sc. Bio Science and Bio Informatics, यह भी बहुत अच्छा प्रोग्राम है, और इसमें भी अगर आप चाहें, तो graduation के बाद, डिग्री ले करके जा सकते हैं, otherwise you can continue for next two years, for your post graduation degree, Department of Mathematical Sciences में, M.Sc. in Mathematics है, Integrated M.Sc. प्रोग्राम भी है, जो आपको 3 साल प्लस 2 साल वाला स्किम बताया, वो हैं आपर Mathematics में, तो यह 4 साल कोर्स है, Integrated B.Sc. B.A.D., और तो बढ़िया opportunity है, आप सभी के लिए, Department of Physics, M.Sc. है, M.Sc. in Nanoscience and Technology, यह कोर्स हर जगव उपलब नहीं है, इवन B.H.U. में नहीं है, लेकिन वहाँ पर है, Integrated M.Sc. in Physics, Integrated M.Sc. in Physics, आप कर सकते हैं, और Integrated B.Sc. B.A.D. भी है, यहा जिसके बहुत सारे aspirants होते हैं, M.A. in Cultural Studies है, then Department of English and Foreign Languages में, M.A. in English है, M.A. in Linguistics and Language Technology, M.A. in Linguistics and Endangered Language, Integrated M.A. English, Integrated M.A. English बहुत ही अच्छा कोर्स है, यह 5 साल का है, अगर 3 साल बाद आप college चेंज करना चाहते हैं, university चेंज करना चाहते हैं, तो आपको graduation के degree वहाँ से मिल ज गए, entrance examination के basis पर, आप admission ले लिजे, master's में, one year certificate Chinese में भी है, integrated B.A. B.A. है, देखिए, यह बहुत अच्छा प्रोग्राम है, B.A. B.A. English में, तो यह integrated 4 साल का course है, B.A. B.A. All right, तो here you can apply, maximum जो 12th past student है, जो एक सिक्षक के रूप में अपने भूमी का बाद में निभाना चाहते ह है, तो वो इस पे बखु भी apply कर सकते हैं, then department of mass communication and journalism की बात करते हैं, तो master's in journalism and mass communication है, MA in journalism for development है, PhD in mass communication and journalism is there, then department of sociology में MA in sociology है, PhD तो ही है, हिंदी में MA in Hindi है, department of law में master's LLM की degree यहां से ले सकते हैं, social work master's में कर सकते हैं, MA in education है, B.A. भी है, यहां पर अलग से graduation के बाद entrance examination के basis पर, आप B.A. में भी दाखिला ले सकते हैं, टेस्पूरी उनिवसिटी जो की आसाम में इस्थिट है, then center for women studies में PG diploma है, center for inclusive development में PG diploma in child rights and governance, यह बहुत special course है, then school of management studies में department of business administration, master of business administration है, master of tourism and tribal management है, TTM की degree है यहां पर और यह course बहुत ही आजकल demand में है, tourism को बढ़ते बढ़ते इस course का भी demand बहुत ज़्यादा हो रहा है, और जितनी भी maximum central universities में हलांकी यह program है, लेकिन seat बड़ी कम है, और उसमें आप तेस्पूरी उनिवसिटी का भी हिस्सा बनके पढ़ाई कर सकते हैं, इस course को pursue कर सकते हैं, तूरीमा, तूरीजमा, तूरीजमा बी मिल सकते हैं, तो इस इस आप को यहां पर यहां पर, Community College में इपलो में इन पैरा-Legal Practice है, यह Community College, इस रिक अधल्ची जावाएं, तो थोड़ा सा, यह रहा है, तो थाद तो थोडों सा, बहुत था ही लिस्साइश्यार given और offered by तेजपूर यूनिवर्सिटी which is located in Assam a central university तो उमीद है ये वीडियो काफी आपके लिए informative रहा होगा अगर पसंद आया तो जरूर लाइक किजिए maximum logo तक share तो करना ही करना है और अगर इस चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो do subscribe क्योंकि ऐसे ही information आपको मिलते रहते हैं हमेशा और हमेशा जिसको पढ़कर सुनकर देखकर आप जरूर ही लाभानमित होते हैं थैंक यू फो वचिंग लास्ट में कहते जा रहा हूं कि डोंट फोगेट तो ब्रस तबेल आइकन so that you couldn't miss any video in future regarding education thank you for watching and all the best for your bright future god bless you all good luck